हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे सेशन में। This is your SST educator Ujjvala Punj और आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं narmada Bachao Andolan के बारे में। तो बच्चों, अभी तक ना हम ये चीज जरूर समझ चुके हैं कि डैम्स को क्रिएट करने से ऐसा नहीं है कि सिर्फ देश की डेवलपमेंट ही होगी, बल्कि उसका एक सोशल कॉन्सिक्वेंस भी होता है, एक सामाजिक प्रभाव भी पड़ता है उन लोगों पर जो कि उस इलाके में रह रहे होते हैं। उनके घर बार छिन जाते हैं, वो डिस्प्लेस हो जाते हैं, उनका जो जीवन यापन का जरिया है सब कुछ छिन जाता है और उन्हें एक नए सिरे से एक नई जगह पर जाकर अपनी लाइफ रीस्टार्ट करनी पड़ती है, जो कि एक बहुत आसान चीज नहीं है। कल को अगर आपको बोल दिया जाए कि आपका घर आज से नहीं रहेगा, घर वर तोड़ दिया जाए, आपको बाहर निकाल दिया जाए, काम धंधा आपका छूट जाए, क्या करोगे आप? तो वही वाली चीज है कि it's not easy for them. तो एक तरीके से जो डेवलपमेंट का बर्डन है वो कहीं ना कहीं इन लोगों को भरना पड़ता है। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आंदोलन, एक मूवमेंट के बारे में जिसका नाम है narmada Bachao Andolan. सभी को पता है narmada नदी की यहाँ पे बात हो रही है। narmada नदी पे कौन सा डैम बनाया जा रहा था? सरदार सरोवर डैम। और सरदार सरोवर डैम की क्रिएशन को अपोज करते हुए उसके खिलाफ इस आंदोलन को चालू करा जाता है। तो बेसिकली ये आंदोलन चालू क्यों हुआ था, क्या बात की जा रही थी, फिर जो है फोकस चेंज हो जाता है इस आंदोलन का, तो वो सारी बातें हम इस पर्टिकुलर सेशन में करने वाले हैं। अब आप लोग सोच रहे हैं मैम ये अलग से तो टॉपिक नहीं है, बट एक छोटे से बॉक्स के अंदर ये चीज गिवन है जो कि हम बहुत बारी मिस आउट कर देते हैं और एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो इसलिए हमें इसको पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए, narmada Bachao Andolan या फिर सेव narmada मूवमेंट एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है that mobilized tribal people, farmers, environmentalist, human right activist against the Sardar Sarovar dam being built across the Narmada river in Gujarat. तो narmada नदी पर सरदार सरोवर डैम को बनाया जा रहा था, कहाँ पे? गुजरात के अंदर। और बच्चों उस चीज को अपोज करने के लिए narmada Bachao Andolan या सेव narmada मूवमेंट एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ट्राइबल लोगों को, environmentalist, human right activist, farmers, इन सभी लोगों को इकट्ठा कर लिया और ये सारे लोग मिलकर सरदार सरोवर डैम के क्रिएशन को अपोज कर रहे थे, उसके खिलाफ थे। क्यों थे खिलाफ? देखिए, originally focused on the environmental issues related to the trees that would be submerged under the dam water. Recently, it has refocused the aim to enable poor citizens, especially the outseas, to get full rehabilitation facilities from the government. तो इनिशियली यहाँ पर अगर देखा जाए ना, तो ओरिजिनली जब ये लोग अपोज करने लगे थे सरदार सरोवर डैम को बनने से, तो बेसिकली इनका एम था इन्वायरमेंटल इशू से, ठीक है। This was the basically the original focus of the entire आंदोलन और the movement, ठीक है। तो ये इनको ओरिजिनली लगा था कि डैम बनेगा, डैम की वजह से जो आजू बाजू का इलाका है वहां पे जो पेड़ पौधे हैं, ट्रीज हैं, वो सबमर्ज हो जाएंगे पानी तले। तो उस एनवायरमेंटल इशू के साथ डील कर रहे थे कि we do not want that कि वो वेजिटेशन डूब जाए, इसलिए हम अपोज कर रहे हैं। बट बाद में इन्होंने अपने इस मूवमेंट का जो उद्देश्य है, जो ऑब्जेक्टिव है, वही चेंज कर लिया और बाद में they refocused और फोकस करके बच्चों फिर ये बात करने लगे गरीब लोगों की, उन गरीब लोगों की जिनका घर बार हर चीज छिन जाएगी, जो कि डिस्प्लेस हो जाएंगे इस डैम के क्रिएशन से। और इन्होंने बोला कि जो गरीब लोग हैं इनको पूरी रिहैबिलिटेशन फैसिलिटी मिलनी चाहिए सरकार द्वारा। रिहैबिलिटेशन का क्या मतलब होता है कि अगर आप उनसे उनका घर छीन रहे हो तो दूसरी जगह पर उनको घर भी प्रोवाइड किया जाए। ऐसा नहीं है कि आज घर छीन लोगे और फिर वो सड़क पे नहीं सोएंगे, उनको एक दूसरी जगह पर घर प्रोवाइड करिए, रिहैबिलिटेशन फैसिलिटी दीजिए सरकार द्वारा, तब जाके उनको न्याय मिलेगा, नहीं तो ऐसे तो बहुत ही अन्याय है उन लोगों के साथ में। तो बात को समझिएगा, बहुत सिंपल बात है। Narmada Bachao Andolan या फिर सेव narmada मूवमेंट एक एनजीओ है जिसने बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करा सरदार सरोवर डैम के क्रिएशन के खिलाफ, उसको अपोज करने के लिए। ओरिजिनल फोकस इस प्रोग्राम का यही था कि लोग एनवायरमेंटल इश्यूज के साथ डील कर रहे थे कि जो ट्री सबमर्ज हो जाएंगे, जो वेजिटेशन सबमर्ज हो जाएगी due to the creation of the dam. लेकिन बाद में इसने अपना फोकस चेंज करके क्या कर दिया, upon the poor people who would be displaced due to the dam. तो फोकस एक एनवायरमेंटल इशू से होकर एक सोशल इशू पे चला गया, सामाजिक मुद्दे पे चला गया कि लोगों से उनका घर बार छिन जाएगा तो लोगों को रिहैबिलिटेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है। ठीक है, तो यहाँ तक बात एकदम क्लियर है। Now people felt that their suffering would not be in vain, मतलब लोगों को ऐसा लगा जो उन्होंने सफर करा है, जो उन्होंने सहा है, वो जाया नहीं जाएगा, वेन में नहीं जाएगा, मतलब जाया नहीं जाएगा। They accepted the trauma of displacement, believing in the promise of irrigated fields, plentiful harvest. So often the survivor of Rihand, Rihand भी एक डैम है बच्चों, the survivors told us that they accepted their sufferings as sacrifices for the sake of the nation. But now after 30 bitter years of being adrift, their livelihood having even being more precarious, they keep asking, are we the only ones chosen to make sacrifices for the nation? तो यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि लोगों को ऐसा लगा कि उन्होंने जो सैक्रिफाइस दिया, अपना घर बार दे दिया है देश के डेवलपमेंट के लिए, वो ज़ाया नहीं जाएगा। तो कल को उन्हें भी कहीं पे सरकार दूसरी जगह देगी रहने के लिए, जहाँ पे उनको अच्छे खासे फील्ड्स मिलेंगे खेती करने के लिए, हार्वेस्ट अच्छी होगी वहाँ पर उनकी। और ऐसे रिहान डैम के सर्वाइवर्स की भी बात करी जा रही है, यानी कि वो सारे लोग जो रिहान डैम के क्रिएशन की वजह से डिस्प्लेस हो गए थे, कि बोला जा रहा है कि उन्होंने उस टाइम तो यही सोचा कि हम अपने देश के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, समझ लो, बट उन्होंने बोला कि हम ही लोग क्यों कुर्बानी दें, और भी तो लोग कुर्बानी दे सकते हैं, हम ही क्यों कुर्बानी दे रहे हैं? क्योंकि उनको ना एक तरीके से वो आज भी सफर कर रहे हैं, their situation is more precarious, वही मतलब कोई श्योरिटी नहीं है, आज भी वही डामाडोल सी सिचुएशन है, प्रिकेरियस है, बहुत रिस्की सिचुएशन है जिसमें वो लोग रह रहे हैं, उन्होंने अपना पूरा लाइवलीहुड गिव अप कर दिया। तो वो कह रहे हैं हम ही क्यों हैं, हम ही क्यों देश के लिए सैक्रिफाइस करें। मतलब वही बात है बच्चों कि गरीब इंसान जो है उसी से एक्सपेक्ट करा जाता है कि वही देश के लिए सब कुछ कर बैठेगा, बल्कि बाकी लोगों का क्या सैक्रिफाइस, देश के तो सारे ही लोग हैं ना, सभी के हिस्से में होना चाहिए थोड़ा थोड़ा सैक्रिफाइस, लेकिन गरीब इंसान के हिस्से में ही क्यों है ये सारा सैक्रिफाइस? तो यहाँ पे यही बात की जा रही है। ठीक है, I hope बात बिल्कुल क्लियर है।
अगले जो सेशन है बच्चों उसमें हम मिलेंगे और अब हम डैम से हटकर एक दूसरी प्रैक्टिस की बात करेंगे which is rain water harvesting. और क्या रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक अच्छी प्रैक्टिस है वाटर कंजर्व करने के लिए कि नहीं है, इस चीज़ को हम लोग देखने वाले हैं इन the next session. तो तब तक के लिए like the video, share the video with your friends. Thank you so much and take care.